बाजार जैसा जालीदार nariyalmysurepak घर पे कैसे बनाया जाता है, आज मैं आपको एकदम परफेक्ट हलवाइयों वाला तरीका बताऊंगी। तो हेलो दोस्तों, मैं गीता गोयल Bagdi kitchen में आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। तो आज मैं आपके साथ दिवाली स्पेशल nariyalmysurepak की रेसिपी लेकर आई हूँ, जिसे देखने के बाद में आप तुरंत ही बनाओगे। तो चलिए एकदम हलवाई वाली ट्रिक बताऊंगी, तो वीडियो को पूरा देखें। सबसे पहले मैंने यहाँ पे लिया है आधी कटोरी जितना नारियल का बुरादा। अगर आपके पास नारियल बुरादा है तो ठीक है, नहीं तो मार्केट से ये बहुत ही आसानी से मिल जाएगा। और अगर फिर भी नहीं मिलता आपको तो सूखे नारियल को ऊपर को छील के और बाद में है जो छोटे पीस करके मिक्सी जार में डाल के और उसे पीस के इस तरीके से पाउडर बना सकती हो। साथ में मैंने आधी कटोरी जितना लिया है यहाँ पे मैदा और एक कटोरी जितना लिया है मैंने घी। तो आप कोई कप कटोरी सेट करें, उसी से आधी कटोरी जितना नारियल बुरादा, आधी कटोरी जितना मैदा, एक कटोरी जितना आपको घी लेना है। और घी को हम कढ़ाई में डाल के इसे हम अच्छे से गर्म कर लेंगे। तो घी को गर्म करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि घी हमें गर्म ही चाहिए। तो घी को साइड में रखते हैं गर्म होने के लिए। यहाँ पे एक छोटी सी और तैयारी करेंगे। तो जिस भी बर्तन में हम मैसूर पाक को सेट करेंगे उससे पहले ही हम ग्रीस करके रखेंगे। तो मैंने यहाँ पे एक केक टिन लिया, इसमें मैंने बटर पेपर लगा लिया और अच्छे से घी लगा लेंगे। तो आप कोई टिफ़िन का डब्बा ले लीजिए या फिर कोई भी इस तरीके का बर्तन होना चाहिए जो ऊंचाई में ना इस तरीके से थोड़ा सा खड़ा होना चाहिए बर्तन। तो मैसूर पाक की जितनी मोटाई रहेगी ना तो उतना ही अच्छा रहेगा, क्योंकि अंदर से ना वो ब्राउन कलर इसी वजह से आएगा। यहाँ पे मैंने कुछ इस तरीके का ये केक टिन लिया है, इसे ग्रीस करके साइड में रखेंगे। अब हम यहाँ पे एक बर्तन लेंगे और इसमें हमने जो नारियल बुरादा लिया है ना वो नारियल बुरादा ऐड कर देंगे और साथ में आधी कटोरी जितना मैदा ऐड कर देंगे। आप चाहे तो मैदे की जगह है जो बेसन भी ले सकती हो, मगर nariyalmysurepak में एकदम आपको वाइट बनाना है तो यहाँ पे आपको यहाँ मैदा ही लेना है, या फिर आप गेहूं का आटा डाल सकती हो इसमें। अच्छे से इनको है जो मिक्स कर देंगे। और besanmysorepak कैसे बनाया जाता है वो थोड़े दिन पहले ही मैंने वीडियो आपके साथ शेयर की है, तो वो आप देख सकते हो। मैं वीडियो को लास्ट में आपको दे दूंगी। और जो हमने घी गर्म होने के लिए रखा है वो घी हम आधा यहाँ पे ऐड कर देंगे। तो यहाँ पे आपको गरम गरम घी इसमें ऐड करना है, क्योंकि मैदे को हम भूनने वाले नहीं हैं। तो यहाँ पे गरम घी डालेंगे, इससे क्या होगा, मैदा हमारा भून जाएगा, इसका कच्चापन निकल जाएगा। तो जो घी हमने गर्म होने के लिए रखा है ना वो इसमें आधा घी यहाँ पे हम डाल देंगे और बाकी आधा घी है जो बचा के रखेंगे वो बाद में हम रेसिपी में काम लेंगे। तो पहले आपको अच्छे से है जो इसे मिक्स कर लेना है ताकि इसकी गुठलियाँ भी है जो टूट जाएगी। दो फायदे होते हैं इससे, एक तो इसमें गुठलियाँ नहीं बनेगी बाद में हम डालेंगे तो, और साथ में है जो मैदा भी अच्छे से भुन जाएगा। इस तरीके से आपको यहाँ पे अच्छे से घी के साथ मैदे को मिक्स करके और साइड में रख देना है। अब हम यहाँ पे एक पैन लेंगे और जितना हमने मैदा और नारियल को मिक्स करके लिया ना, तो टोटल हमारे पास एक कटोरी था, तो एक कटोरी हम यहाँ पे चीनी लेंगे और जितना चीनी उसका आधा हमें यहाँ पे पानी लगेगा। तो बस यही मेजरमेंट होता है, एक कटोरी घी, एक कटोरी जितनी चीनी, आधी कटोरी नारियल बुरादा, आधी कटोरी जितना मैदा, बस यही मेजरमेंट रखना है। आधी कटोरी जितना पानी लगेगा। फ्लेवर के लिए हरी इलायची का पाउडर डाल देंगे और बस इसे रख देंगे गैस पे।
और अब हम क्या करेंगे, बस इस चीनी को अच्छे से मेल्ट होने देंगे। तो इसके लिए हमें चाहिए एक तार की चाशनी। तो इसकी हमें एक तार की चाशनी बनानी है। तो जिस तरीके से हम Besan barfi की चाशनी बनाते हैं ना, तो Besan barfi में हमें थोड़ा हल्का तार चाहिए होता है और मैसूरपाक बनाते हैं तो इसमें थोड़ा सा हमें गाढ़ा एक तार की चाशनी बनानी होती है। तो बस चीनी मेल्ट हो जाए, उसके बाद में पाँच मिनट तक आपको मीडियम आंच पे चीनी को पकाना है और आपकी है जो चाशनी बनकर तैयार हो जाएगी। दूसरी साइड देख सकते हो मैंने बिल्कुल धीमी आंच करके और घी को गर्म होने के लिए रखा है, क्योंकि घी हमारा अच्छे से गर्म होना चाहिए और घी हमें गर्म ही डालना है, ठंडा घी नहीं डालना है हमें। बस इस तरीके से मिक्स करते जाएंगे। चीनी देख सकते हो अच्छे से मेल्ट हो गई है और इसे पकते हुए लगभग पाँच मिनट हो गया है। तो थोड़ी सी हम चीनी को चेक कर लेते हैं। इस तरीके से थोड़ा सा स्पैचुला पे लेंगे और थोड़ी सी हल्की ठंडी होने के बाद में उंगली अंगूठे के बीच में तार बना के देखेंगे, तभी ये तार नहीं बन रहा है, इसे हम दो मिनट तक और पकाएंगे। तो पाँच मिनट से पहले ही मैंने चेक कर लिया था, तो यहाँ पे चाशनी नहीं बनी थी। अब फिर से लगभग पाँच से छः मिनट हो गए मीडियम आंच पे पकती हुई चाशनी को, और इस तरीके से थोड़ी सी चाशनी लेंगे और ऐसे उंगली अंगूठे के बीच में ऐसे तार बना के देखेंगे। ये देख सकते हो एकदम अच्छा सा तार बन रहा है। इस तरीके से तार बनना चाहिए। तो टाइम का कोई ज़रूरी नहीं है, टाइम आपका ऊपर नीचे हो सकता है, क्योंकि कई बार हम ज़्यादा बनाते हैं कम बनाते हैं, उसी हिसाब से टाइम लगता है। तो यहाँ पे ये इस तरीके से तार बनना चाहिए। थोड़ी सी चाशनी को लीजिए और फिर उंगली अंगूठे के बीच में चिपका के देखिए, अच्छा सा तार बन रहा है, इसका मतलब है एकदम परफेक्ट है। अब जो हमने मैदा और नारियल को मिक्स करके रखा है ना, वो यहाँ पे डाल देंगे और अच्छे से इसे मिक्स करेंगे। तो लगातार चलाते हुए अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो मैदे को पहले ही हम गर्म घी में अच्छे से मिक्स करके रख देते हैं ना, तो इस स्टेज पे डालते हैं ना तो इसमें गुठलियाँ नहीं बनती है। तो आप पहले से ही मिक्स करके रख दीजिए। और यहाँ पे जब ये थोड़ी देर हो जाए इसे पकते हुए लगभग एक से डेढ़ मिनट, तो जो हमने घी गर्म होने के लिए साइड में रखा है ना, वहाँ से आधी करछी जितना घी लेंगे इस स्टेज पे यहाँ पे डाल देंगे। अच्छे से इस घी को मिक्स करेंगे, बस लगातार चलाते रहेंगे। आंच को है जो मीडियम रखेंगे और छोड़ना बिल्कुल भी नहीं है, लगातार चलाते रहना है। तब तक चलाना है कि ये पूरा घी है जो इसके साथ मिक्स ना हो जाए। जब ये घी मिक्स हो जाए फिर से हम आधी करछी जितना घी लेंगे और गरम गरम घी इसमें डालते जाएंगे। इससे क्या होगा, इसमें झाग बनेंगे और साथ में मैदा भी हमारा पकता रहेगा। बस इसे इस तरीके से डालते जाएंगे तो जो घी हमने लिया है ना वो पूरा घी इसमें डल जाएगा। आप एक कटोरी से घी ज़्यादा ले लीजिए, मगर एक कटोरी से घी कम ना कीजिए। अगर कम कर दिया ना तो फिर आपका जो nariyalmysurepak बनेगा ना वो थोड़ा ज़्यादा कड़क बन जाएगा। तो जितना आपको नारियल और मैदा लेना है ना उतना ही आपको घी लेना है। हलवाई लोग थोड़ा घी ज़्यादा ही ऐड करते हैं, तो हम घर में बना रहे हैं तो इतना ज़्यादा घी नहीं ऐड करेंगे, सिर्फ एक कटोरी में काम चल जाएगा। तो इस तरीके से आपको पाँच से छः बार में जो बाकी घी आधा बचा है ना वो इसमें डालते रहना है और लगातार चलाते रहना है। तो इस तरीके से ये देख सकते हो धीरे धीरे ये फ्लफ़ी होता जा रहा है और इसमें झाग बनते जा रहे हैं।
तो ये देख सकते हो जैसे आप चलाओगे ना आपको खुद महसूस होने लगेगा कि एकदम ये हल्का सा हो जाएगा और एकदम फ्लफी फ्लफी जालीदार बन जाएगा इस तरीके से। तो इसे ना आपको लगभग सात से आठ मिनट तक इस तरीके से लगातार चलाते हुए पकाना है। ये देख सकते हो अच्छे से पक चुका है। तो लास्ट में जब आप इसे उतारने लगे ना गैस से, तो आपको क्या करना है, यहाँ पे हाई फ्लेम पे कर देना है गैस को और इसे लगातार बस फटाफट से चलाना है। इसे इतना गर्म कर लेना है कि अपने आप ही बाद में अंदर से ब्राउन हो जाएगा। तो ये देख सकते हो गैस को मैंने बंद कर दिया फटाफट से। अब हमें रुकना नहीं है, जो हमने टीन को ग्रीस करके रखा ना इसमें फटाफट से उल्ट देंगे। अगर हमने थोड़ी देर ही रखा ना तो ये क्या होगा, इसी में है जो सेट हो जाएगा। तो आपको ये थोड़ा सा जल्दी में काम करना है, इसीलिए मैंने कहा था पहले ही केक टिन वगैरह को ना पहले से ही ग्रीस करके रखिए, बाद में आपके पास टाइम नहीं होगा। फटाफट से इसमें डाल के हल्के हाथ से इस तरीके से थोड़ा सा ऊपर से इक्वल कर दीजिए। इसे दबाना नहीं है चम्मच से, बस हल्के से हाथ से इस तरीके से आपको कर देना है। तो यहाँ पे अच्छे से मैंने ऊपर से इक्वल कर दिया, ये देख सकते हो। अब हम यहाँ पे एक चकला रखेंगे ताकि नीचे जो फर्श है ना वो ठंडा है, तो हम इस तरीके से चकले पे रखेंगे तो थोड़ी देर ये गर्म रहेगा। ऊपर से हम फिर से वही पैन रख देंगे ताकि अंदर की हीट लगेगी ना इसको, तो ये फिर अंदर ना ब्राउन हो जाएगा। साइड में ऊपर नीचे तो ये थोड़ा सा है जो वाइट दिखेगा, अंदर जो बीच में होता है ना जैसे कलाकंद के होता है उसी तरीके से ब्राउन हो जाएगा। तो मैं पहले ड्राई फ्रूट डालना भूल गई थी, अगर आप ड्राई फ्रूट डाल रहे हो तो तुरंत गर्म में इस तरीके से डाल दीजिए और फिर से है जो इस तरीके से चम्मच से हल्का सा दबा दीजिए ताकि अंदर अच्छे से सेट हो जाए। और जो पैन हमने रखा है ना वो पैन फिर से दे देंगे और पाँच मिनट बस इस तरीके से हमें वेट करना है। पाँच मिनट के बाद में आपको क्या करना है, इसकी कटिंग कर देनी है। अगर आपने ज़्यादा टाइम लगा दिया ना कटिंग करने में तो फिर अच्छे से प्रॉपर इसके पीस है नहीं कट कर पाओगे, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा ये टूटेगा बाद में। तो आपको क्या करना है, पाँच से छः मिनट के बाद में आपको इस तरीके से पीसेस में कट कर लेना है। जैसे भी आप पीस कट कर रहे हो उसी हिसाब से कट कर दीजिए। और फिर से हम क्या करेंगे, इसे ढक के और आधे घंटे के लिए रख देंगे। तो आधे घंटे में ये बहुत ही अच्छे से ठंडा हो जाएगा। और पीस हमने पहले से कट करके रखे। अगर आपने आधे घंटे ऐसे ही रख दिया ना तो बाद में पीस नहीं कट कर पाओगे, फिर आपको ऐसे ही तोड़ना पड़ेगा। तो यहाँ पे अच्छे से आधे घंटे के बाद में सेट हो गया। तो फ्रिज वगैरह में बिल्कुल भी नहीं रखना है। इस तरीके से बटर पेपर को निकाल लेंगे इस तरीके से। तो बटर पेपर लगाया तो ये आसानी से निकल गया। अगर आप बटर पेपर नहीं लगाओगे तो आप इसे उल्टा करके थोड़ा थपथपाओगे ना तो बहुत ही आसानी से ये निकल जाएगा। बटर पेपर को हटा लेंगे, एक बार इस तरीके से चाकू से हम इसके पीस कट कर लेंगे। तो हमने पहले से यहाँ पे कट मार्क लगा दिए हैं पीसीज के, तो एक बार इस तरीके से चाकू से करेंगे ना तो आसानी से इसके पीस निकल जाएंगे। बहुत ही ज़्यादा खस्ता बनता है, एकदम जालीदार बनता है, अंदर से ब्राउन बना है। आप भी इस ट्रिक से है जो बना सकते हो, एकदम मार्केट जैसा हमारा है जो ये मैसूरपाक बनेगा। तो दोस्तों अगर आपको मेरी मेहनत और मेरी रेसिपीज थोड़ी बहुत भी अच्छी लगती है तो प्लीज़ प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो अच्छी लग रही हो तो लाइक कर दीजिए। तो इतने सारे पीस हमारे यहाँ पे निकल गए हैं और जो साइड के किनारे निकले इसे मैंने अलग प्लेट में निकाले, ये देख सकते हो।
तो इन किनारों को भी फेंकना नहीं है दोस्तों, ये भी बहुत ज़्यादा टेस्टी है। तो अगर आपके पास चकोर केक टिन है ना तो उसमें अच्छे से सेट हो जाएगा। आपका एक भी पीस है जो इस तरीके से टेढ़े मेढ़े नहीं निकलेंगे। ये देख सकते हो, तोड़ के दिखा रही हूँ, एकदम खस्ता हमारा nariyal मैसूरपाक बनकर तैयार हो गया है। तो इस तरीके से बना के बिना फ्रिज में रखे आप है ना 15 से 20 दिन आराम से खा सकते हो। तो अभी इस दिवाली पे आप ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करना, आपके घर में सभी को बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी। रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिए, जो स्क्रीन पे रेसिपी और दिख रही है तो उन पे भी क्लिक करके देखिए। धन्यवाद दोस्तों।